आपको पता है कि एक शादी बड़ी वायरल हुई, ऑब्वियसली हम में से तो कोई इनवाइटेड नहीं था, मुकेश अंबानी।
ये पहली बार था जब रिहाना ने भारत में परफॉर्म किया। सिंगर के चेहरे पर भी खुशी देखने लायक थी।
इस शादी को दुनिया की महंगी तरीन शादी करार दिया जा रहा है।
इस शादी पे कहा जा रहा है कि तकरीबन 115 मिलियन डॉलर्स जो है वो खर्चा हो रहा है। 115 मिलियन डॉलर्स का मतलब, मतलब ह्यूज।
यानी आप ये देखिए कि एक वहां पर शादी हो रही है, शादी से पहले की प्री वेडिंग सेलिब्रेशन है और उसके ऊपर 1500 Crore अंबानीज खर्च कर रहे हैं।
इतना पैसा, इतना पैसा शादी में, मतलब इतना पैसा जितना मुकेश अंबानी लगा रहे हैं अपने एक बेटे की शादी में, उतने पैसे में तो हमारे पाकिस्तान के सब लोगों की दो दो चार चार बार शादियां हो सकती हैं।
कार्ड ही कहीं से मिल जाता, कुछ भला हो जाता।
5 लाख का कार्ड। एनीवे, जो उनकी शादी पे ये देखा गया कि बड़े बड़े जो मेगा स्टार
मुकेश अंबानी इतना ज्यादा पैसा लगा रहे हैं अपने बेटे की शादी में कि हमारे तो सभी लोग जो है वो बावले होके घूम रहे हैं।
इतना ही नहीं, सिंगर ने अंबानी परिवार के साथ स्टेज पर डांस भी किया।
Rihanna is going to perform. अभी मैं एक फेसबुक पे खबर देख रहा था, खाली रिहाना ने 170 Crore चार्ज किया है इस वेडिंग के लिए, 170 Crore.
हम लोगों का वही हाल है पाकिस्तान का कि वो जिसे कहते हैं ना बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना।
ह्यूज। पाकिस्तान को अगेन मैं दोबारा ये बात करूंगा, किसी को अच्छी लगे बुरी लगे, हमें इतनी एड मिलती है, हमें वाकई इतनी एड मिलती है जो हम आईएमएफ से भीख मांग के नाक रगड़ के लेते हैं।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अनुज धीमान और आप देख रहे हैं Nation Bro. पाकिस्तान के लोग अनंत अंबानी के शादी के फंक्शन देखने के बाद में पागल हो गए हैं। इतना ज़्यादा पैसा खर्चा हो रहा है कि जब उसको पाकिस्तानी रुपए में कन्वर्ट किया जा रहा है तो लगभग 1500 Crore रुपए हो रहे हैं और ये पैसा देखने के बाद में उनके मुंह में लार टपकने लगती है कि काश ये हमें मिल जाता। पाकिस्तान का मीडिया क्या कहता है इस भव्य शादी को देखकर, हम लोग पहले वो देखते हैं, फिर हम बात करेंगे इस वीडियो के अंदर जो बातें की गई हैं उसके बारे में।
की सबसे महंगी तरीन शादी होने जा रही है, not just in India, not just in Pakistan, बल्कि ओवरऑल जितनी भी महंगी शादियां, बड़ी शादियां अब तक हुई हैं, उनमें सबसे ज्यादा, सबसे बड़ी लैविश, एक्स्ट्रावेगेंट और महंगी शादी होने जा रही है मुकेश अंबानी के बेटे अनंत अंबानी की। जी हाँ नाजरीन, ये एक ऐसी शादी है कि इसका चर्चा हर तरफ हो रहा है। इसके कुछ स्टेटिस्टिक्स आपको बताऊंगा, कुछ बड़ी मजे की इंफॉर्मेशन है जो आज की वीडियो में मैं आपको देने जा रहा हूं। शादी पे कितना खर्चा आ रहा है, शादी पे कौन-कौन मेहमान आया है, शादी को किस तरह से पूरे इंडिया में मनाया जा रहा है और हमारे मुल्क में क्या हो रहा है। तो नाज़रीन, हुआ यह है कि इस शादी पे आ, हमेशा की तरह अंबानीज ने अपनी एक रिवायत रखी है। रिवायत उनकी ये है कि उन्होंने बड़ी शादियां करनी है, ग्रैंड शादियां करनी है। 2018 के अंदर भी उन्होंने अपनी बेटी की शादी की थी, आ, ईशा अंबानी की, और वो बहुत बड़ी शादी थी। उस शादी में हिलरी क्लिंटन तक आए हुए आई हुई थी, आ, बहुत बड़े बड़े नाम, बियॉन्से ने आके परफॉर्म किया था। बियॉन्से बहुत बड़ी सिंगर है हॉलीवुड की, उन्होंने आके परफॉर्म किया था। इस दफा भी बहुत बड़े सिंगर्स आए हैं, मैं आपको बताऊंगा उनका।
खबर ये थी कि उस वक्त उस शादी पे 100 मिलियन डॉलर खर्च हुआ है। बाद में कुछ मुतज़ाद इत्तलात भी आई, कुछ ऑन द कॉन्ट्ररी, कुछ ने कहा कि 100 नहीं है 50 है, किसी ने कहा 30 है, मगर वो रेंज कर रहा था बिटवीन 50 टू 100 मिलियन डॉलर्स। ये इतनी बड़ी शादी थी। पाकिस्तानी रुपयों में अगर आप उसको देखें तो अरबों रुपए बनते हैं, करोड़ों भी नहीं, अरबों रुपए बनते हैं। इवन इन इंडियन रुपीस में अगर आप इसे कन्वर्ट करते हैं तब भी it amounts to billions of rupees. Pakistan के अंदर इस तरह की शादी अभी तक नहीं हुई है, क्योंकि पाकिस्तान में अगेन इतना अमीर कोई बंदा है ही नहीं। पाकिस्तान ने अमीर लोग प्रोड्यूस किए हैं लेकिन वो अपनी हद तक है, हमारा दुनिया में उस तरह से नाम नहीं है। मुकेश अंबानी जिनके बेटे की शादी हो, हो रही है, वो दुनिया के 10वें अमीर आदमी है और उनके घर पे इस वक्त मैं अगर आपको बताऊं जो लोग मेहमान हैं वो दुनिया का अमीर तरीन आदमी है। जी हाँ नाज़रीन, बिल गेट्स माइक्रोसॉफ्ट के जो मालिक हैं और फेसबुक के मालिक, मेटा के मालिक मार्क ज़करबर्ग बमा अपनी अहलिया, इस वक्त वो मुकेश अंबानी के घर में ठहरे हुए हैं, उनके मेहमान हैं। ये है, और ये सिर्फ और सिर्फ शादी अटेंड करने नहीं आए, सिंबॉलिकली तो शादी ही अटेंड करने आए हैं, मगर ये बता रही है कि इंडिया कितना आगे जा चुका हुआ है। ये इंडिया की प्रोग्रेस, ये इंडिया के सबसे अमीर आदमी की जो रीच है, ये उसको डिफाइन कर रही है। इन लोगों का इंडिया आना, मुकेश अंबानी की बेटी की शादी में शिरकत करना, 3 दिन तक वहां पर मेहमान रहना, ये बता रहा है कि इंडिया की पहुंच इन लोगों तक है। हमारे मुल्क में क्या हो रहा था, चंद दिन पहले एक लड़की के ड्रेस के ऊपर, जोड़े के ऊपर वो जो एक अरबिक कैलीग्राफी खताती लिखी हुई थी, हमारे कुछ मौलाना हजरात टेबल पे उस औरत का कुर्ता बिछा के, एक पराई औरत का कुर्ता जो है उससे उतरवा के उसको बिछा के उसका जायजा ले रहे थे कि इस पे क्या लिखा हुआ है। आ, वहां पर 3 दिन की फेस्टिविटीज है, पूरे शहर को सजाया गया, पूरे शहर को मतलब पूरे शहर को, ये मैंने मेटाफोरिकली इस्तिलाहन ये बात नहीं की है, पूरे शहर को वाकई ही सजाया गया है। इस शादी पे कहा जा रहा है कि तकरीबन 115 मिलियन डॉलर्स जो है वो खर्चा हो रहा है। 115 मिलियन डॉलर्स का मतलब, मतलब ह्यूज, ह्यूज। पाकिस्तान को अगेन मैं दोबारा ये बात करूंगा, किसी को अच्छी लगे बुरी लगे, हमें इतनी एड मिलती है, हमें वाकई इतनी एड मिलती है जो हम आईएमएफ से भीख मांग के नाक रगड़ के लेते हैं, उतना वो शादी पे खर्चा कर रहे हैं। समझ रहे हैं आप? इंडिया की यही रिलायंस इंडस्ट्रीज जो है, इसका टोटल जो मार्केट कैप है वो पाकिस्तान के जीडीपी से ज्यादा है, पाकिस्तान की इकोनॉमी से ज्यादा है इंडिया की एक कंपनी का मार्केट कैप। ये इस वक्त हमारी सूरत हाल है।
ये कि पाकिस्तान में तो सब लोग जो हैं, चाहे वो हमारा मीडिया हो, आम लोग हो, सबके सब इस वक्त जो देखने में लगे हैं वो है जी मुकेश अंबानी के बेटे की शादी। हाँ जी, मुकेश अंबानी इतना ज्यादा पैसा लगा रहे हैं अपने बेटे की शादी में कि हमारे तो सभी लोग जो हैं वो बावले होके घूम रहे हैं। कितने ही लोग वीडियो बना चुके हैं और कितने ही लोग वीडियो बनाने जा रहे हैं।
और सब उन्हीं की बात कर रहे हैं। इतना पैसा, इतना पैसा शादी में, मतलब इतना पैसा जितना मुकेश अंबानी लगा रहे हैं अपने एक बेटे की शादी में, उतने पैसे में तो हमारे पाकिस्तान के सब लोगों की दो दो चार चार बार शादियां हो सकती हैं। सॉरी, आगे बढ़ते हैं। तो ये बात जो है ना, लोग ये भी कह रहे हैं कि जी ये वाला कारनामा जो है ना वो सिर्फ और सिर्फ मुकेश अंबानी कर सकते थे कि इतने बड़े बड़े स्टार्स को जो है आम लोगों की तरह, आम बारातियों की तरह जो है वो बस में बिठाकर और रवाना कर दें। बहरहाल ये भी चल रहा है। साथ साथ रेहाना, जी हाँ, आजकल रेहाना बड़ी मशहूर हुई हुई है और कहा ये जा रहा है कि तकरीबन जी सेवेंटी फोर Crore जो है, जी हाँ, सेवेंटी फोर Crore उनको पेमेंट की गई है शादी में गाने के लिए। अरे यार कसम से एक गाना गाने के लिए इतने सेवेंटी फोर Crore, वाह जी वाह, मजा ही आ गया। लेकिन आ, काश हमारे किसी सिंगर को बुला लिया होता, नहीं तो मुझे ही बुला लिया होता, मैं तो अच्छा खासा गा लेती हूँ, लेकिन वैसे मैं थोड़ी शाय हूँ ना, मैं इतने क्राउड में गा नहीं पाती। लेकिन हमारे यहाँ बहुत से सिंगर ऐसे हैं, आ, उनको बुला लेते, लेकिन खैर चले, इनकी किस्मत चमक गई। मगर आ, ये जरूर है कि ये भी कहा जा रहा है साथ साथ ये ये भी पिक्चर जो आपको नजर आ रही है, इसमें भी जी उन्होंने बताया है ना कि तकरीबन फिफ्टी थाउजेंड लोगों को खाना खिला रहे हैं। और उसके साथ ये देखिए जानवी कपूर और रिहाना जो है, इनका भी SOCIAL MEDIA पे जो म्यूजिक कंसर्ट चल रहा था और डांस वांस हो रहा था।
दोस्तों, मुकेश अंबानी दुनिया के दसवें सबसे रिचेस्ट मैन हैं और पाकिस्तान के अंदर ये शादी इसलिए चर्चा का विषय बनी हुई है क्योंकि इसमें बहुत बड़े-बड़े स्टार आ रहे हैं। पूरे बॉलीवुड स्टार जो हैं वो बस में बैठकर आपको जाते वीडियो के अंदर दिखे होंगे। लेकिन पाकिस्तानियों के लिए चर्चा का विषय ये सब चीज़ें ज़्यादा नहीं होती हैं, उनके लिए होता है पैसा। जब वो सुनते हैं कि रिहाना को चौहत्तर Crore रुपए दिए गए हैं, मतलब लगभग दो सौ Crore के आसपास में पाकिस्तानी, तो फिर उनकी आंखें खुल जाती हैं कि एक गाना गाने के लिए चौहत्तर Crore रुपए दे दिए गए, बताइए। तो ये जो पैसा है जब पाकिस्तानियों को दिखाई पड़ता है तो फिर वो अपना कटोरा आगे कर देते हैं कि कहते हैं कि भैया काश हमको इतना पैसा मिल जाता तो फिर हमारे देश के हालात सुधर जाते, हमारे यहाँ पर जो है दस लाख लोग आटा खा लेते, या फिर हमारे यहाँ पर जो I am F के पास में जो हम भीख मांगने के लिए जाते हैं वो ना मांगना पड़े। और एक खास बात बता दीजिए, दूसरा जख्म है भारतीय बिजनेसमैनों की तरफ से। इससे पहले एक जख्म जो है टाटा ने पाकिस्तान को दिया था, जो तीन सौ अड़तालीस बिलियन डॉलर के आसपास में टाटा की इकोनॉमी हो गई है और तीन सौ पंद्रह बिलियन डॉलर के आसपास में। जब उनको ये बात पता चली कि भारत की एक कंपनी का नेटवर्थ हमारे देश के जीडीपी से ज़्यादा है तो उनको बहुत दुख हुआ। वैसे तो ये हमेशा काफिर काफिर चिल्लाते रहते हैं, लेकिन जहां पैसा देखते हैं वहां इनका कटोरा सबसे आगे हो जाता है। मुकेश अंबानी का व्यवहार इतना अच्छा है जिसके कारण सारे लोग आए हैं और आराम से तीन चार दिन रुक कर जाएंगे। अदरवाइज ये लोग इतने बड़े बड़े लोग हैं, इनके पास में एक घंटे का टाइम नहीं है और ये अगर तीन दिन का समय लेकर आ रहे हैं भारत, तो आप समझ लीजिए कि मुकेश अंबानी से और इनके कितने अच्छा रिलेशन होंगे। अब ये बातें पाकिस्तानियों को बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही हैं कि इनके यहाँ देश को कोई नहीं गिनता है और हमारे यहाँ के एक जो बिजनेसमैन हैं उनकी पूरी दुनिया सुन रही है। आपका क्या कहना है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। मिलते हैं नए वीडियो के साथ। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।